कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में देखिए उगादी के नाम से जाना जाता है। केरल में देखिए विशु के नाम से और तमिलनाडु में देखिए इसे पुथांडू के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है। Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज के इस वीडियो में जैसा कि आप देखिए हेडिंग से समझ चुके हैं कि हम चर्चित त्योहारों और मेलों को डिस्कस करेंगे। मैंने आपके लिए देखिए 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस निकाले हैं। अगर आप ये 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लेते हैं तो किसी भी एग्जाम में देखिए इस टॉपिक से जो दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आप 100 परसेंट सही करके आएंगे। इस वीडियो से बाहर देखिए आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है, हंड्रेड ड्रम्स फेस्टिवल इनमें से किस राज्य में मनाया जाता है? किस राज्य में मनाया जाता है? देखिए हंड्रेड ड्रम फेस्टिवल्स मेघालय में मनाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बेसिकली देखिए इस फेस्टिवल का जो नाम है वो क्या है? वंगाला त्यौहार है, वंगाला फेस्टिवल। वंगाला फेस्टिवल को ही हंड्रेड ड्रम फेस्टिवल के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर मनाया जाता है? ये मेघालय में मनाया जाता है। ये त्यौहार जो है सर्दी के देखिए आरंभ का सूचक होता है। ये त्यौहार जो है देखिए मेघालय की गारो जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। इस त्यौहार में लोग संगीतमय वातावरण को देखिए निर्मित करते हैं, जैसे कि बांसुरी बजाते हैं, ढोल बजाते हैं, अलग-अलग देखिए वाद्य यंत्र का उपयोग करते हैं। इसीलिए इस त्यौहार को देखिए, इस फेस्टिवल को सौ ढोल वाला त्यौहार मतलब हंड्रेड ड्रम्स फेस्टिवल के नाम से भी जाना जाता है। मेन देखिए फेस्टिवल का नाम क्या है? वंगाला त्यौहार। वंगाला त्यौहार को ही हंड्रेड ड्रम्स फेस्टिवल के नाम से जाना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, मेघालय में मनाया जाता है। आगे बढ़ने से पहले देखिए आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अगर आपको देखिए इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर देखिए आपको इसका ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही में फ्रेंड्स, अगर आपको देखिए क्रेजी जीके ट्रिक की लाइव क्लासेस ज्वाइन करना है तो आप रूट एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। क्रेजी जीके ट्रिक की ही एप्लीकेशन है। रूट एप्लीकेशन पे देखिए आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लाइव कोर्सेज का ऑप्शन मिल जाता है, रिकॉर्डेड कोर्सेज का आपको ऑप्शन मिल जाता है। एप्लीकेशन पर ही देखिए आपको जीएस फाउंडेशन बैच आरंभ का भी देखिए ऑप्शन मिलता है, जिसमें देखिए हम आपको कंप्लीट जीएस की स्टडी करवाते हैं, जिसमें आप देखिए history, polity, art and culture, science सभी को देखिए हम अच्छे से कवर करते हैं। तो अगर आपको देखिए आरंभ बैच ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एप्लीकेशन का लिंक दे रखा है, आप उसे डाउनलोड कर कर ज्वाइन कर सकते हैं। तो एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड करके ज़रूर देखिएगा। चलिए लेक्चर को वापस से हम कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सोलुंग महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सोलुंग महोत्सव देखिए किस राज्य में मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। ये एक कृषि त्यौहार है जो कि आदि जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए अरुणाचल प्रदेश द्वारा मनाया जाता है।
यहाँ पर हमने अरुणाचल प्रदेश की बात करी तो देखिए अरुणाचल प्रदेश के और भी देखिए बहुत सारे त्यौहार हैं जो आपको दिमाग में रखने हैं, जैसे कि लोसार, ड्री, न्योक्रोम, खान महोत्सव, ये सारे त्यौहार जो है अरुणाचल प्रदेश में मनाए जाते हैं, तो आप इनको भी ज़रूर ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नागालैंड का चर्चित हॉर्नबिल त्यौहार कितने दिन तक मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए नागालैंड में मनाए जाने वाला देखिए एक प्रमुख त्यौहार है हॉर्नबिल। हॉर्नबिल त्यौहार जो है देखिए ये दस दिनों तक मनाया जाता है। एवरी दिसंबर के देखिए स्टार्टिंग में ये त्यौहार जो है वो देखिए स्टार्ट होता है और दस दिन तक ये त्यौहार जो है वो मनाया जाता है। ये फेस्टिवल जो है ये सभी जनजातियों के बीच देखिए मेल जोल बढ़ाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। तो हॉर्नबिल त्यौहार जो है ध्यान रखिएगा पहली चीज़ तो कि नागालैंड का चर्चित त्यौहार है और दस दिन तक मनाया जाता है। तो सी आंसर यहाँ पर सही होगा। देखिए अगला क्वेश्चन आता है, थाईपुसम फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए थाईपुसम फेस्टिवल जो है ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। ये एक देखिए हिंदू त्यौहार है जो दक्षिण भारत के तमिल समुदाय द्वारा मनाया जाता है। थाईपुसम उत्सव जो है हर साल देखिए जनवरी फरवरी के मंथ में मनाया जाता है। इस त्यौहार की बात करते हैं तो देखिए इसमें भगवान मुरुगन यानी भगवान शिव और पार्वती के जो पुत्र हैं कार्तिकेय, उनके स्मरण में देखिए ये त्यौहार जो है वो मनाया जाता है। ये त्यौहार जो है पौराणिक कथाओं को याद दिलाता है, जब भगवान मुरुगन यानी कार्तिकेय ने दुष्ट राक्षस तारकासुर का वध किया था। इसी के फलस्वरूप देखिए यह थाईपुसम महोत्सव जो है वो मनाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, थाईपुसम फेस्टिवल जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। ऐसे स्टोरी वाइज देखिए अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तो इजीली आप देखिए वो याद रख पाएंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उगादी पर्व नव वर्ष के दौरान किस राज्य में मनाया जाता है? देखिए फ्रेंड्स भारत में नव वर्ष जो है वो हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग देखिए हम बात करते हैं तो चैत्र माह से शुरू होता है, जो कि अगर हम देखिए इंग्लिश कैलेंडर की बात करें तो माना जाता है अप्रैल मंथ से। क्लियर? अब देखिए जो नया वर्ष मनाया जाता है भारत में, ये अलग अलग राज्यों में देखिए अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो इससे रिलेटेड देखिए बहुत सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। 2022 देखिए एसएससी के एग्जाम में भी चार से पाँच क्वेश्चन नौ वर्ष के देखिए नाम से रिलेटेड पूछे गए थे। तो चलिए जल्दी से हम डिस्कस कर लेते हैं कि भारत में अलग अलग राज्यों में नौ वर्ष का पर्व जो है वो किस नाम से जाना जाता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे भारत के मैप में देखिए अगर हम उत्तर से दक्षिण की तरफ चलते हैं तो सबसे पहले देखिए उत्तर में लद्दाख में बात करते हैं तो नव वर्ष को नवरोज के नाम से जाना जाता है। पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब में नव वर्ष को बैसाखी के नाम से जाना जाता है। उत्तराखंड में बीखू के नाम से, राजस्थान में देखिए नवरात्रि के रूप में मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश में फ्रेंड्स रामनवमी के रूप में इसे मनाया जाता है। गुजरात में इसे नूतन वर्ष के नाम से जाना जाता है। अगर हम असम की बात करते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वहाँ पर देखिए रोंगली बिहू के नाम से नौ वर्ष का पर्व जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। मणिपुर की बात करते हैं तो चेरिया ओबा के नाम से जाना जाता है।
अगर हम देखिए साउथ की तरफ चलते हैं तो फ्रेंड्स देखिए महाराष्ट्र में नौ वर्ष का जो त्यौहार होता है उसे गुड़ी पड़वों के नाम से जाना जाता है। कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में देखिए उगादी के नाम से जाना जाता है। केरल में देखिए विशु के नाम से और तमिलनाडु में देखिए इसे पुथांडू के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है। लास्ट में देखिए ओडिशा की बात करते हैं तो ओडिशा में देखिए नौ वर्ष का जो त्यौहार है वो देखिए पन्ना संक्रांति के नाम से मनाया जाता है। तो देखिए भारत में अलग अलग राज्यों में नौ वर्ष का जो पर्व है वो इन नामों से जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा कि नौ वर्ष की शुरुआत जो है वो हिंदू कैलेंडर से देखिए होती है चैत्र माह से। चैत्र माह देखिए अंग्रेजी कैलेंडर में पड़ता है अप्रैल महीने में। क्लियर? तो चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए उगादी पर्व नव वर्ष के दौरान किस राज्य में मनाया जाता है? तो उगादी पर्व जो है देखिए कर्नाटक में हमने बात करी थी, तो कर्नाटक यहाँ पर सही आंसर होगा। महाराष्ट्र में नए वर्ष के दौरान कौन सा पर्व मनाया जाता है? तो नए वर्ष के दौरान देखिए कौन सा पर्व मनाया जाता है महाराष्ट्र में? गुड़ी पड़वा। ये आंसर बिल्कुल सही होगा। इनमें से किस त्योहार को विजय उत्सव के नाम से जाना जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहुत बार देखिए ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जा चुका है, बार बार देखिए एसएससी में ये क्वेश्चन रिपीट होता है। तो फ्रेंड्स देखिए विजय उत्सव जो है ये देखिए हम्पी त्योहार के नाम से जाना जाता है। हम्पी त्योहार बोलो चाहे विजय उत्सव बोलो, बात एक ही है। विजयनगर साम्राज्य जो है देखिए उसके अस्तित्व का जश्न मनाने के लिए एक उत्सव जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, जिसका नाम क्या है? हम्पी फेस्टिवल। हम्पी त्योहार जो है वो मनाया जाता है। यहाँ पर हमने विजयनगर साम्राज्य की बात करी तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में देखिए दो भाइयों ने मिलकर करी थी, हरिहर राय और बुक्का राय ने मिलकर देखिए विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करी थी। और विजयनगर साम्राज्य के अस्तित्व का जश्न मनाने के लिए ही हम्पी त्यौहार जो है वो मनाया जाता है। ये त्यौहार जो है वो देखिए तीन दिवसीय उत्सव है जो कि विरूपाक्ष मंदिर में देखिए मनाया जाता है। और विरूपाक्ष मंदिर जो है देखिए कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक राज्य के देखिए हम्पी में तुंगभद्रा नदी के देखिए किनारे पर स्थित है। ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। तो देखिए हम्पी त्यौहार जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है? कर्नाटक में मनाया जाता है। हम्पी उत्सव को ही देखिए विजय उत्सव के नाम से भी जाना जाता है। तो इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। इसी से एग्जाम में देखिए क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। यहाँ पर देखिए ध्यान देने वाली एक इंपॉर्टेंट बात, कर्नाटक की बात कर रहे हैं तो कर्नाटक को देखिए उत्सव और त्योहारों की भूमि कहा जाता है। यहाँ पर देखिए पूरे साल भर कई कला और सांस्कृतिक त्यौहार जो है वो मनाए जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा कर्नाटक का देखिए काफ़ी प्रसिद्ध त्यौहार हम्पी त्यौहार, जिसे विजय उत्सव के नाम से जाना जाता है। क्लियर हुआ आपको? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
लोकरंग महोत्सव इनमें से किस राज्य में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, लोकरंग महोत्सव जो है देखिए ये मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। मध्य प्रदेश की राजधानी देखिए भोपाल में इसका आयोजन किया जाता है हर साल 26 जनवरी मतलब गणतंत्र दिवस को। ये त्यौहार जो है देखिए पाँच दिनों तक चलता है। इस महोत्सव का देखिए आयोजन जो है मध्य प्रदेश की आदिवासी लोक कला अकादमी द्वारा देखिए किया जाता है। तो एग्जाम में देखिए दोनों टाइप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि लोक रंग महोत्सव जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है, तो मध्य प्रदेश में। किसके द्वारा देखिए आयोजित किया जाता है, तो आदिवासी लोक कला अकादमी के द्वारा आयोजित किया जाता है। ठीक है, एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। टकटोक उत्सव किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए लद्दाख के सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों की बात करते हैं हम, तो उसमें से एक आता है देखिए टकटोक उत्सव। ये लद्दाख में मनाया जाता है। टकटोक त्यौहार जो है ये गोम्पा गुफा में देखिए मनाया जाता है। इस उत्सव का देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आकर्षक का देखिए केंद्र जो है वो है लामाओं का नृत्य। मुकुटा नृत्य भी देखिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। दिन भर यहाँ पर देखिए इस त्यौहार के दौरान कई सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जाता है। इस दिन लोग जो है वो जातीय कपड़े पहनते हैं और धार्मिक प्रथाओं का पालन भी करते हैं। तो टकटोक उत्सव जो है ये देखिए लद्दाख में मनाया जाता है। यहाँ पर हमने लद्दाख की बात करी तो लद्दाख में देखिए बहुत सारे त्यौहार जो है वो मनाए जाते हैं। एक एक करके देखिए आपको नाम बता रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। नारोपा महोत्सव देखिए लद्दाख में मनाया जाता है। हेमिस त्यौहार भी देखिए लद्दाख में मनाया जाता है। सिंधु दर्शन, दोस्मोचे, स्टोक गुरु, ये सभी त्यौहार जो है वो लद्दाख में मनाए जाते हैं। यहाँ पर हमने देखिए बात करी नारोपा महोत्सव की, तो नारोपा महोत्सव देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसे हिमालय का कुंभ भी कहा जाता है। कहाँ पर मनाया जाता है? लद्दाख में। नारोपा महोत्सव जो है देखिए तिब्बती कैलेंडर के अनुसार हर 12 वर्षों में मनाया जाता है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो टकटोक उत्सव लद्दाख में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, रंगोली बिहू असम के प्रमुख त्योहारों में से एक है जिसे डैश के महीने में मनाया जाता है। मतलब किस महीने में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए असम की बात करते हैं तो असम में अनेक रंगारंग त्यौहार जो है वो मनाए जाते हैं, पर बिहू असम का मुख्य पर्व है। यह साल में देखिए तीन बार मनाया जाता है। बिहू पर्व जो है वो तीन बार मनाया जाता है। अलग अलग नाम से देखिए बनाया जाता है। एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं रंगोली बिहू की, मतलब जिसे बोहाग बिहू भी कहा जाता है। जब फसल की बुआई की जाती है ये त्यौहार उसका प्रतीक होता है। असम में देखिए नव वर्ष के दौरान रंगोली बिहू का उत्सव जो है वो मनाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, अभी हमने डिस्कस भी किया था इसको। इसके बाद देखिए सेकंड आता है भोगाली बिहू, जिसे माघ बिहू भी कहा जाता है। ये फसल कटाई का त्यौहार होता है। तीसरा आता है देखिए काती बिहू, जिसे कांगली बिहू भी कहा जाता है। ये शरद ऋतु का एक मेला होता है। तो ये देखिए तीन बिहू उत्सव जो है वो असम में मनाए जाते हैं।
इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट रंगोली बिहू जो है, जिसे बोहाग बिहू कहा जाता है, ये देखिए नौ वर्ष के आरंभ पर मनाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में बात हो रही है रंगोली बिहू असम का त्यौहार है, किस महीने में मनाया जाता है? तो नौ वर्ष में देखिए मनाया जाता है। और नौ वर्ष की बात करते हैं, हिंदू कैलेंडर के हिसाब से बात करते हैं, तो चैत्र माह से देखिए इसकी शुरुआत होती है और चैत्र माह पड़ता है देखिए अप्रैल, मतलब यहाँ पर अप्रैल आंसर बिल्कुल सही होगा। तो देखिए इस तरीके से ट्रिकी क्वेश्चन भी पूछते हैं, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। सागा दागा प्रसिद्ध बौद्ध त्योहारों में से एक है, यह इनमें से किस राज्य में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए सागा दागा जो प्रसिद्ध बौद्ध त्यौहार है, ये सिक्किम राज्य में मनाया जाता है। सिक्किम राज्य में रहने वाले बौद्ध समुदायों के द्वारा देखिए इस त्यौहार को मनाया जाता है। बौद्ध समुदायों के लोग जो हैं वो इस त्यौहार को देखिए बहुत ही ज़्यादा शुभ मानते हैं। ये त्यौहार जो है मई और जून के बीच पड़ता है और इस महीने को देखिए पुण्य के महीने के नाम से भी जाना जाता है। तो ध्यान रखिएगा, सागा दागा प्रसिद्ध बौद्ध त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? सिक्किम में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नारोपा कहाँ का एक वार्षिक उत्सव है? नारोपा की देखिए अभी हमने बात करी थी, लद्दाख का देखिए वार्षिक उत्सव है। इसे देखिए हिमालय का कुंभ भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स, पोंगल त्योहार इनमें से किस राज्य में मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पोंगल त्योहार जो है देखिए तमिलनाडु में मनाया जाता है। आप सभी को पता ही होगा फ्रेंड्स कि भारत में देखिए मकर संक्रांति को अलग-अलग नामों से देखिए सेलिब्रेट किया जाता है। पंजाब हरियाणा में इसे लोहड़ी के नाम से जाना जाता है, राजस्थान गुजरात में उत्तरायण के नाम से, तमिलनाडु में इसे पोंगल के रूप में देखिए सेलिब्रेट किया जाता है। तो मकर संक्रांति को देखिए देश भर में अलग-अलग नामों से सेलिब्रेट किया जाता है, तमिलनाडु में इसे पोंगल के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर यही बात हो रही है कि पोंगल त्यौहार इनमें से किस राज्य में मनाया जाता है? तो किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। पोंगल की बात करते हैं तो देखिए पोंगल एक फसल की कटाई का उत्सव होता है। ये पर्व जो है चार दिनों तक चलता है। हर दिन के पोंगल का देखिए अलग-अलग नाम होता है। पहली पोंगल को भोगी पोंगल के नाम से जाना जाता है, दूसरी पोंगल को सूर्य पोंगल के नाम से, तीसरी पोंगल को मट्टू पोंगल, और इस त्यौहार के देखिए अंतिम दिन मतलब चौथी पोंगल को कानुम पोंगल के नाम से जाना जाता है। देखिए फ्रेंड्स, ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि बार बार एग्जाम में देखिए इससे क्वेश्चन पूछते हैं। पहला क्वेश्चन तो ये पूछ लेते हैं कि पोंगल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है, तो तमिलनाडु में मनाया जाता है। अब चार टाइप के देखिए पोंगल मनाए जाते हैं, उनसे भी एग्जाम में देखिए क्वेश्चन पूछ लेते हैं। एसएससी 2020 में देखिए क्वेश्चन पूछा गया था ये वाला कि चौथी पोंगल को किस नाम से जाना जाता है, तो कानूम पोंगल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत का प्रसिद्ध गंगा सागर मेला किस राज्य में मनाया जाता है? किस राज्य में मनाया जाता है? ये पश्चिम बंगाल में।
पश्चिम बंगाल में आयोजित होने वाला ये सबसे बड़ा मेला है। इस मेले का आयोजन जो है वो कोलकाता के निकट देखिए हुगली नदी के तट पर ठीक उसी स्थान पर किया जाता है जहाँ पर गंगा जो है वो बंगाल की खाड़ी से मिलती हैं। देखिए नाम से स्पष्ट है, गंगा और सागर। गंगा जहाँ पर देखिए सागर से मिल रही है, मतलब बंगाल की खाड़ी, सागर और गंगा नदी आपस में जहाँ पर मिलते हैं वहीं पर ही इसी मेले को सेलिब्रेट किया जाता है। ये मेला जो है विक्रमी संवत के अनुसार देखिए प्रतिवर्ष पौष मास के अंतिम दिन देखिए मनाया जाता है, मतलब मकर संक्रांति के दिन देखिए इस मेले को सेलिब्रेट किया जाता है। और कहाँ पर किया जाता है ये? पश्चिम बंगाल के देखिए कोलकाता में सेलिब्रेट किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए पश्चिम बंगाल बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला देखिए क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश में होली के अवसर पर लट्ठमार होली मनाई जाती है। कहाँ पर मनाई जाती है फ्रेंड्स? ये बरसाना में मनाई जाती हैं। आप सभी को देखिए पता भी होगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से देखिए होली मनाई जाती है बरसाना में। ब्रज के देखिए बरसाना गांव में होली को बिल्कुल अलग तरीके से सेलिब्रेट किया जाता है। उसे देखिए लट्ठमार होली के नाम से जाना जाता है। यहाँ की होली में देखिए मुख्यतः नंदगांव के पुरुष और बरसाना की देखिए महिलाएं भाग लेती हैं। कृष्ण भगवान जो थे वो देखिए नंदगांव के थे और राधा जी जो थी देखिए वो बरसाना की थी। तो नंदगांव की टोलियां जब पिचकारियां लेकर बरसाना पहुंचती हैं तब उन पर देखिए बरसाना की महिलाएं जो है वो खूब लाठियों से प्रहार करती हैं। पुरुषों को इन लाठियों से बचना होता है और साथ ही महिलाओं को रंगों से भिगोना होता है। तो इस तरीके से देखिए इस होली के पर्व को वहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। तो लट्ठमार होली देखिए बहुत ही प्रसिद्ध कहाँ पर सेलिब्रेट की जाती है? उत्तर प्रदेश में बरसाना में सेलिब्रेट की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत के किस राज्य में लाई हरोबा उत्सव मनाया जाता है? किस राज्य में मनाया जाता है? देखिए लाई हरोबा उत्सव को मणिपुर में मनाया जाता है। मणिपुर का देखिए बहुत ही फेमस फेस्टिवल है ये। लाई हरोबा नृत्य का देखिए एक प्राचीन रूप है जो मणिपुर में सभी शैली के नृत्य के रूपों का आधार माना जाता है। अगर हम देखिए इस उत्सव के अर्थ की बात करते हैं तो इसका अर्थ निकल कर आता है देवताओं का आमोद प्रमोद। अगर हम देखिए इसके मीनिंग की बात करते हैं इंग्लिश में तो इसका इंग्लिश में मीनिंग है merry making of the gods. Exam में देखिए ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से कौन सा ऐसा पर्व है जिसका अर्थ है merry making of the gods. इस तरीके से देखिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। उसका आंसर था लाई हरोबा, जो कि मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, इस तरीके से देखिए क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन सा सिक्किम का प्रमुख त्यौहार है? तो देखिए सिक्किम का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? लोसुंग है। लोसुंग जो है ये भूटिया जनजाति के लोग जो है देखिए वहां पर सेलिब्रेट करते हैं। ये हर साल दिसंबर के महीने में देखिए सेलिब्रेट किया जाता है। लोसुंग त्यौहार जो है ये भूटिया समुदाय में देखिए किसानों की फसल का पारंपरिक त्यौहार माना जाता है।
वे लोग जो है वो देखिए अगले साल की अच्छी फसल के लिए प्रार्थना करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, लोसुंग उत्सव जो है सिक्किम में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सिखों का प्रसिद्ध त्यौहार बैसाखी किस महीने में मनाया जाता है? देखिए बैसाखी पर्व जो है ये नौ वर्ष के देखिए दौरान मनाया जाता है। कहाँ पर? पंजाब में मनाया जाता है। नौ वर्ष मतलब चैत्र माह, और चैत्र माह जो है देखिए वो अंग्रेजी कैलेंडर में शुरुआत होती है उसकी अप्रैल से, तो यहाँ पर अप्रैल आंसर बिल्कुल सही होगा। यहाँ पर देखिए बैसाखी की बात हो रही है, तो बैसाखी के पर्व की शुरुआत जो है देखिए भारत के पंजाब प्रांत से हुई है। इसे देखिए रबी की फसल की कटाई शुरू होने की सफलता के रूप में देखिए सेलिब्रेट किया जाता है। देखिए इसमें एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, बैसाखी के दिन ही खालसा पंथ की स्थापना करी थी गुरु गोबिंद सिंह ने। सोलह सौ निन्यानवे को देखिए बैसाखी वाले दिन ही आनंदपुर साहिब में देखिए उसकी स्थापना करी थी खालसा पंथ की। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। अभी देखिए दो हज़ार बाईस में एसएससी में क्वेश्चन पूछ लिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इनमें से कौन सा त्यौहार रमजान के आखिरी दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए विश्व भर के मुस्लिम समुदायों द्वारा मनाया जाने वाला एक त्यौहार है रमजान। इस्लामी कैलेंडर का देखिए नौवां महीना पड़ता है रमजान का महीना। इस महीने के देखिए आखिरी दिन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ईद उल फितर। यहाँ पर देखिए ईद उल फितर बिल्कुल सही आंसर होगा। ध्यान रखिएगा रमजान के आखिरी दिन मनाया जाता है ईद उल फितर। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन आता है, पुथांडु उत्सव भारत के किस राज्य में नौ वर्ष के दौरान मनाया जाता है? तो देखिए हमने डिस्कस करा था अभी, पुथांडु उत्सव जो है देखिए तमिलनाडु में नौ वर्ष के दौरान मनाया जाता है। तमिलनाडु का देखिए पड़ोसी राज्य है केरल, वहाँ पर देखिए नौ वर्ष के दौरान कौन सा देखिए त्यौहार मनाया जाता है? विशु मनाया जाता है। ठीक है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सेरे गुल फरोशन जिसे फूल वालों की सेर के नाम से भी जाना जाता है, भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? किस राज्य में मनाया जाता है? देखिए सेरे गुल फरोशन दिल्ली में सेलिब्रेट किया जाता है। इस त्यौहार को देखिए फूल वालों की सेर के नाम से भी जाना जाता है। ये तीन दिवसीय त्यौहार होता है जो कि बरसात के मौसम के ठीक बाद मनाया जाता है, मतलब सितंबर में देखिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। हिंदू और मुसलमान दोनों देखिए इस त्यौहार को मनाते हैं। इसकी शुरुआत जो हुई थी त्यौहार की वो 1808 के समय में देखिए अकबर शाह द्वितीय के समय में हुई थी। सेरे गुल फरोशन जिसे फूल वालों की सेर के नाम से भी जाना जाता है, दिल्ली में सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जलीकट्टू नामक त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट देखिए किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है। तमिलनाडु के देखिए ग्रामीण इलाकों का एक परंपरागत खेल है ये, जो कि पोंगल त्यौहार के समय देखिए आयोजित कराया जाता है। पोंगल त्यौहार हमने डिस्कस करा था। मकर संक्रांति को देखिए भारत में अलग अलग नाम से सेलिब्रेट किया जाता है, तो तमिलनाडु में देखिए मकर संक्रांति को पोंगल के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है। तो उसी समय देखिए जलीकट्टू नामक देखिए खेल जो है ये ग्रामीण इलाकों में वहाँ पर खेला जाता है।
इस खेल में देखिए, बेलों से इंसानों की लड़ाई कराई जाती है। जलीकट्टू को तमिलनाडु के गौरव तथा सांस्कृतिक का प्रतीक कहा जाता है। ये खेल जो है 2000 साल पुराना खेल है। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जलीकट्टू नामक त्यौहार जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। नेक्स्ट आता है, वार्षिक पुष्कर मेला किस राज्य में मनाया जाता है? किस राज्य में देखिए मनाया जाता है पुष्कर मेला? राजस्थान में। राजस्थान का देखिए पुष्कर मेला जो है बहुत ही ज़्यादा देखिए फेमस है। इस मेले को दुनिया का देखिए सबसे बड़ा ऊँट फेस्टिवल भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर देखिए ऊँटों का क्रय विक्रय मतलब उनका व्यापार किया जाता है। इस मेले में देखिए अन्य पशुओं का भी व्यापार किया जाता है, पर ऊँटों का व्यापार जो है वो यहाँ का देखिए मुख्य आकर्षण का केंद्र होता है। एग्जाम में देखिए ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि इनमें से कौन सा मेला जो है जिसमें ऊँटों का व्यापार किया जाता है, तो कौन सा है वो? पुष्कर मेला। क्लियर? ये ध्यान रखिएगा कि राजस्थान में सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सामाजिक त्योहार नुआखाई भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो नुआखाई जो है देखिए ओडिशा का एक प्रमुख लोक पर्व है। ये त्योहार जो है पश्चिमी ओडिशा के देखिए सीमावर्ती जो राज्य हैं छत्तीसगढ़, उसमें भी बड़ी धूमधाम से सेलिब्रेट किया जाता है। इस त्योहार को ओडिशा के किसानों और श्रमिकों द्वारा देखिए सेलिब्रेट किया जाता है। अगस्त और सितंबर मंथ में मनाया जाता है नुआखाई पर्व। ठीक है, ध्यान रखिएगा ओडिशा में। अगला क्वेश्चन आता है, इनमें से किस जगह पर बेणेश्वर मेले का आयोजन किया जाता है? तो बेणेश्वर मेले का आयोजन किया जाता है देखिए राजस्थान के डूंगरपुर जिले में। वहाँ का देखिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध मेला है, जिसमें देखिए जिले के आदिवासी बड़ी संख्या में भाग लेते हैं। बेणेश्वर मंदिर के देखिए परिसर में लगने वाला ये जो मेला है ये भगवान शिव को समर्पित होता है। तो ध्यान रखिएगा बेणेश्वर मेला जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है राजस्थान में। अगला और देखिए आखिरी क्वेश्चन आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। दक्षिण भारत का त्यौहार ओणम किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स देखिए ओणम जो है ये देखिए वामन और राजा महाबली की याद में मनाया जाता है। ओणम जो है ये केरल में एक देखिए पौराणिक राजा दैत्य राजा महाबली के सुशासन की याद में सेलिब्रेट किया जाता है, जिन्होंने कभी केरल पर शासन किया था। तो केरल में मनाया जाता है देखिए ओणम त्यौहार किसकी स्मृति में मनाया जाता है? महाबली की स्मृति में मनाया जाता है, मतलब महाबली से संबंधित है। डी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। और ये भी ध्यान रखिएगा कि केरल में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए त्योहारों और मेले से संबंधित सभी देखिए इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन को हमने कंप्लीट किए। आपको देखिए आने वाली एग्जाम में इन्हीं में से देखिए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक बार और देखिए अच्छे से इस वीडियो को रिवाइज कर लीजिएगा। अगर आपको देखिए इसका पीडीएफ लेना है तो क्रेजी जीके ट्रिक की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर आपको इस वीडियो का पीडीएफ मिल जाएगा।
साथ ही में फ्रेंड्स, अगर आपको देखिए क्रेजी जी के ट्रिक की लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी है तो क्रेजी जी के ट्रिक का ही प्लेटफॉर्म है रूट एप्लीकेशन, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पर आप देखिए अलग अलग सब्जेक्ट्स के लाइव कोर्सेज जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। हाल ही में देखिए अभी जीएस फाउंडेशन बैच आरंभ भी स्टार्ट हो चुका है, जहां पर देखिए हम जीएस की बेस्ट फाउंडेशन आपको प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको देखिए सिर्फ आर्ट एंड कल्चर का भी कोर्स ज्वाइन करना है, वो ऑप्शन भी आपको वहां पर मिल जाता है। तो एक बार ज़रूर देखिएगा, एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो फ्रेंड्स, आज के बस इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।